जय हिंद, नमस्कार, स्वागत है आपके अपने YouTube channel stand BPSC में। ये वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, इतना इम्पोर्टेंट है जिससे आपको एक नई जानकारी प्राप्त होगा केस के रिगार्डिंग। तय हो जाएगा कि आपके दिमाग में जो मेरे दिमाग में चल रहा है वही प्रश्न आपके दिमाग में चलेगा। तो प्लीज़ थोड़ा सा वीडियो लॉन्ग होगा लेकिन वीडियो को पूरा देखिएगा। और प्रत्येक, मैं सभी वीडियो को नहीं बोलता हूँ ना शेयर करने के लिए, लेकिन इस वीडियो को बोल रहा हूँ कि आप सभी अपने क्वालिफाइड सिस्टर, चाहे आपके पेरेंट्स जो भी हैं गार्जियन, उनके पास इस वीडियो को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा और बता दीजिएगा कि हाँ मैंने ये सब चीज़ें बताया और ये आप लोगों के लिए बहुत यूजफुल है। वीडियो को अंत तक बने रहिएगा, सारा डाउट क्लियर कर देते हैं। Btsc anm जैसा ही एक केस हम लोग भी लड़ रहे थे सुप्रीम कोर्ट में, उसी के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं, पूरा क्लियर कर देंगे, क्लियर कट। चूँकि BTSC ITI instructor degree diploma, ठीक, डिग्री में बीटेक हो गया, आईटीआई डिप्लोमा, इस Btsc anm के तरह ही एक ऐसा केस हाई कोर्ट में लड़ा गया। अब देखिए, चूँकि हम लोग 25 से 30 जितने भी इंजीनियर थे उस समय मिलकर हम लोग कहाँ गए, हाई कोर्ट में। जब ऐसा हो गया, गेस्ट वालों ने किया तो, तो हम लोग वहाँ गए और वहाँ बात किए, और बात करने के बाद केस हम लोग दिए, एक हाई कोर्ट के एडवोकेट हैं पीएन शाही, उनको दिए, उन्होंने फाइलिंग वगैरह किया। लेकिन जब वो केस चलने लगा शुरुआत में, जानते हैं जब केस चला ना, तो अगेंस्ट गेस्ट वालों की तरफ से एक एडवोकेट थे अभिनव श्रीवास्तव, मैंने बोर्ड पे कुछ ड्रॉ कर दिया है, उनका नाम था अभिनव श्रीवास्तव। अभिनव श्रीवास्तव जज के सामने इतने फराटेदार इंग्लिश बोलते हैं, इतने फ्लुएंस कि जूनियर एडवोकेट का कोई मोल ही नहीं होता। अब यहाँ कंक्लूजन निकालते हैं, Btsc anm में हमारे जो सुपीरियर लड़ रहे थे केस, ठीक ना, उन लोगों ने नॉर्मल नॉर्मल जूनियर एडवोकेट को रखा, ठीक। जब वो बहस कर रहा था लोग तो अभिनव श्रीवास्तव के सामने टिक ही नहीं पा रहा था। Btsc इंस्ट्रक्टर में जब अभिनव श्रीवास्तव जज के सामने बोलते थे ना, तो नॉर्मल एडवोकेट जो लोग था वो टिक नहीं पाता था लोग, मतलब लथेर कर रख देता था, ठेठ भाषा में बोले तो जज के सामने टिक ही नहीं पाता था लोग। तीन हियरिंग बीत गया Btsc इंस्ट्रक्टर में, हम लोग बोले कि ओ my God अभिनव श्रीवास्तव तो ऐसे ही निकाल देंगे। तब पीएन शाही को बुलाया गया, चूंकि पीएन शाही हमारे केस फाइलिंग किए थे, पीएन शाही को हम लोग बुलाएं और बोले कि पीएन शाही सर देखिए आप फाइलिंग किए हैं, जूनियर एडवोकेट के क्यों बहस करवा रहे हैं, अभिनव श्रीवास्तव के सामने तो टिक ही नहीं रहे। पीएन शाही आए और मात्र दो बहस किए। कितने? दो बहस। पहले बहस में अभिनव श्रीवास्तव तो खूब लड़े, खूब मतलब जवाब दिए, वो भी जवाब दिए, ठीक, बराबर मुकाबला रहा। जब फाइनल हियरिंग के दिन पीएन शाही फिर आए और अभिनव श्रीवास्तव मतलब मस्त इंग्लिश बोलते हैं जज के सामने, जबरदस्त। कभी आप सुनने जाएंगे कोर्ट में तो सुनिएगा, आपको मालूम चलेगा।
पीएन शाही जब एक्सप्लेन करने लगे बातों को, अब देखिए क्या क्या बात हुआ। चूंकि जो यहाँ पर चल रहा था ना Btsc इंस्ट्रक्टर का, चूंकि केस सेम था, केस में कोई दिक्कत नहीं था, चूंकि फर्क सिर्फ इतना था कि जो Btsc इंस्ट्रक्टर का जो केस था, ठीक है, उसमें कोई चेंजिंग नहीं हुआ था, ना फॉर्म में आवेदन का डेट और कोई मेंशन बदली का नहीं मेंशन किया गया था। लेकिन Btsc anm में डेट को लेकर आवेदन करने की जो प्रक्रियाएं थी उसे दो बार एक्सटेंड कर दिया गया था और इसी मुद्दे को लेकर वहाँ पर Btsc anm के जो एडवोकेट थे विपक्ष के संविदा वालों के तरफ से अभिनव श्रीवास्तव, उन्होंने इसको इतना ज़बरदस्त तरीके से बातों को वहाँ पर रखा कि क्वालिफाई वाले के जो जूनियर एडवोकेट थे वो टिक नहीं पाए, ठीक ना। शुरुआत में जो भी हुआ नहीं हो, चूँकि जो फाइलिंग आपका मेन चीज़ होता है ना, अगर आप केस का फाइलिंग अच्छा से मजबूती से नहीं कर पाएंगे तो फिर क्या टिकेगा कोई। तो वही हुआ वहाँ पर, चूँकि अभिनव श्रीवास्तव से कॉन्टैक्ट बेसिस वालों ने ज़बरदस्ती से पहले से ही म-, मतलब ज़बरदस्त तरीके से केस को फाइलिंग कराया, सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट लगा दिया उसमें, और उस जजमेंट के बदौलत चूंकि इन लोगों ने अपने बातों को जो हेर फेर हुआ था डेट एक्सटेंड को लेकर, वो बातें वहाँ पर नहीं रखा गया। जूनियर एडवोकेट नहीं, चूंकि जब वो बहस करते थे अभिनव श्रीवास्तव, ये लोग टिक नहीं पाता था, बोलता था लोग लेकिन कोई वैल्यू नहीं, ऑर्डर ऑर्डर होता था बस हो गया। लेकिन हमारे जब हम लोगों में हुआ, जब पीएन शाही आए, पीएन शाही सबका वहाँ पर छाप छोड़ देते हैं, ठीक है ना, जबरदस्त तरीके से अपने बातों को रखा और गर्दा उड़ा दिए, ठीक। देखिए चूंकि सेम केस था, ठीक है, मैंने कुछ लिख दिया था, तो इसमें जानते हैं इंस्ट्रक्टर वालों में, चूंकि इंस्ट्रक्टर वाले में तो सब इंजीनियर थे, इंस्ट्रक्टर वालों ने एगो दिमाग लगाया कि चूंकि हम सेम जो सिंगल बेंच का जो सुनवाई हो रहा है इसको एक्सटेंड करते जाएं। क्या किए हम लोग, एक्सटेंड करते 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 गए, और जब डबल बेंच की बात आई, ठीक है ना, जहाँ पर दो जज ब-, बैठने लगे, वहीं पर हम लोग उतार दिए पीएन शाही को, गर्दा उड़ा दिया दोस्त, और उसके बदौलत जजमेंट मिल गया। अब देखिए इन लोगों का मन नहीं भरा तो ये लोग कहाँ गया, सुप्रीम कोर्ट, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट गया। और सुप्रीम कोर्ट में जानते हैं क्या हुआ, यहाँ से ये लोग हारा लोग, तो सुप्रीम कोर्ट में चूंकि केस कनेक्टेड है इसलिए आप लोग बातों को समझिएगा, सारा आपका दिमाग खुल जाएगा। सुप्रीम कोर्ट में ये लोग पहुंचता है Btsc इंस्ट्रक्टर वाले, ठीक। गेस्ट वाले क्या करते हैं, 704 लोगों को लेकर पिटिशनर बनाते हैं, 704 गेस्ट वालों को लेकर सुप्रीम कोर्ट में पिटिशनर बनाते हैं। चूँकि 704 लोगों का अच्छा से इन लोगों ने पैसा वैसा कलेक्शन कर लिया और खूब अच्छा से आ, इन लोगों को पिटिशनर भी मिल गया, 704 लोगों से पिटिशनर भी करवा दिया, फाइल भी करवा दिया, और 3 दिन के अंदर ही इन लोगों का केस एक्सेप्ट हो गया। 3 दिन के अंदर Btsc इंस्ट्रक्टर का केस एक्सेप्ट हो गया, 3 दिन के अंदर ही, और 7 दिन के अंदर पहला हियरिंग का डेट मिल गया। 7 दिन का पहला हियरिंग। जानते हैं जब पहला हियरिंग हुआ ना, पहला हियरिंग उसमें तीन गो S L P A finish खारिज कर दिया गया। कितने? तीन गो एस एल पी ए खारिज किया गया। क्यों? क्योंकि जब वहाँ पर एडवोकेट लोगों ने बात किया क्यों खारिज किया गया, तो उन्होंने बोला कि देख नहीं रहे हो सुप्रीम कोर्ट का पहले से जजमेंट लगा हुआ ये वो बोलकर वहाँ पर ही कर दिया, खारिज हो गया। चूँकि कुछ और केस बचा तो कुछ और केस बचा तो फिर चार दिन बाद दूस, दूसरा हियरिंग हुआ, ठीक, उस हियरिंग में जो बचे हुए एस एल पी ए थे उसको खारिज कर दिया गया। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा अभी हम हमारे पास जजमेंट है, आप लोग चूँकि है हमारे पास इंस्ट्रक्टर का दिखा देते नहीं तो आप लोग बोलेंगे कि हम ऐसे ही बोल रहे हैं, मेरे पास सारा है, पहले से ही मैंने ये सब करवा कर दोस्तों रखा है, हमको हवा हवाई में बात करने नहीं आता है। ये सब आपके सामने देखिए, आप देख सकते हैं, ये सब है जजमेंट, इसमें B T S C N M का भी है, ठीक है, हिंदी में भी टाइप करवाए हैं, इंग्लिश में भी है, बहुत ऐसी चीज़ें हैं, आप कैमरे के सामने देख सकते हैं ऐसे यूँ, ठीक ना। देखिए ये सब जजमेंट है। इस जजमेंट को पढ़ने के बाद अभी ये वीडियो हम शूट कर रहे हैं रात को एक बज रहा है, ठीक ना, एक बज रहा है, क्योंकि अभी हम केस पर स्टडी ही कर रहे थे, लेकिन ये वीडियो पब्लिश होगा सुबह, सुबह में आप इस वीडियो को देख रहे होंगे, ठीक ना। तो ये सब चीज़ें हैं, चूँकि ये केस को, सारे केस को यहाँ पर खारिज कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने। क्यों खारिज कर दिया अब पूरा डिटेल हम नहीं बता सकते हैं और दिल टूटेगा, ठीक ना। लेकिन हमारे पास कुछ ऐसे और पॉइंट है, ठीक है ना, हमारे पास कुछ ऐसे पॉइंट है जिसके बदौलत हम एक स्टेप आगे बढ़ाया जाएगा और उस स्टेप को आगे बढ़ाने के बदौलत कुछ आप लोगों के लिए बिग बिग अचीवमेंट मिलने वाला है, ठीक। क्योंकि यहाँ पर गलती जो हुआ है उसको नहीं दोहराना है, क्योंकि जो अभिनव श्रीवास्तव ने जो गेम रूल का उस चीज़ को इतना तोड़ मरोड़ को वहाँ जज के सामने प्रस्तुत किए हैं कि उसको ये लोग नहीं इसका तोड़ निकाला। जो क्वालिफाई के एडवोकेट हैं उसका तोड़ उन लोगों ने नहीं निकाल पाया है। क्योंकि जब Btsc इंस्ट्रक्टर का जब बात चल रहा था पीएन शाही से, जब 25-30 लोग इंजीनियर लोग थे वहाँ पर फाइनल सुनवाई के जब इसका जजमेंट आया, क्योंकि पहले तो इसका ही आया ना, बाद में हम लोग आया, तो जब बात चला तो बोले कि यहाँ पर मिस्टेक हुआ है यही कि क्वालिफाई के एडवोकेट लोग चूँकि game rule choose game game rule जो चेंज है इस अमेंडमेंट को उस लोग काट नहीं पाए, बातों को अच्छा से जज के सामने प्रस्तुत नहीं कर पाया है, रास्ता नहीं निकाल पाया है लोग, इसलिए निकल गड़बड़ा गया है। अब समझिए गेम कहाँ बदला, ठीक। चूँकि बहुत ऐसी चीज़ें हैं, जब तक आपका केस अच्छा से फाइलिंग नहीं होगा। अब देखिए एक और चीज़ क्लियर करना चाहते हैं, सुप्रीम कोर्ट में जो हकीकत है वो बता रहे हैं, ठीक है ना। आज चूँकि इस केस को जो भी जजमेंट है Btsc इंस्ट्रक्टर का, जिनको चाहिए हम भेज देंगे, एक बार इसको ज़रूर पढ़िए। ये एकदम सेम टू सेम इस रूल को फॉलो करता है, सेम जैसा केस ये है वैसा केस Btsc anm का है, एकदम सेम टू सेम। सिर्फ एक एक्सटेंड आवेदन का जो डेट फिक्स एक्सटेंड किया गया है वही एगो यहाँ पर प्रॉब्लम, बाकी सेम है। तो सभी लोगों ने बोला कि भाई क्वालिफाई ऐसा थोड़े है कि सब कोई एग्जाम ले रहा है, एग्जाम के आधार पर Btsc इंस्ट्रक्टर का जीत हो गया, फिर क्वालिफाई एएनएम का हार कैसे हो गया? हार इसलिए हुआ कि उन लोगों ने बीच का संशोधन जो किया गया है उसी को मजबूत दावेदारी के साथ अभिनव श्रीवास्तव के द्वारा पेश करवाया गया, बहुत मजबूती के साथ, इसलिए हार हो गया। और क्वालिफाई के एडवोकेट जो जूनियर एडवोकेट थे वो कुछ नहीं कर पाए। अभिनव श्रीवास्तव को बहस का भी देख लीजिए, यूट्यूब पर भी मिल जाएगा, रील्स में मिल जाएगा कैसे बहस करते हैं। आप जूनियर एडवोकेट को रखते हैं अभिनव श्रीवास्तव के सामने, वो टिकेगा नहीं टिकेगा। वाईबी गिरी भी कुछ नहीं है, पहले बता देते हैं, ठीक है, कुछ नहीं है। अगर हाँ बहस करते हैं एगो पीएन साहिब मस्त बोलता है लोग, ठीक है। अब तोड़ मरोड़ को बातों को अच्छा से कोई नहीं रखेगा तो फिर सबका अपना एक वेटेज होता है ना। अब पी के शाही का लोग बात करता है, पी के शाही को मंत्री बना दिया, पी के शाही नाम हो गए, ये सब चीज़ें हैं, बहुत ऐसी चीज़ें हैं। तो ये भी देखना पड़ता है ना कि कौन क्या है। केस लड़ने के लिए एडवोकेट जीत नहीं दिलवाता है दोस्तों, उसके साथ जो व्यक्ति इंक्लूड है, इन्वॉल्व है, वो अपनी बातों के साथ कैसे वो भी सोचता है, ये भी सबसे बड़ा डिपेंड करता है। तो यहाँ पे कमी सबसे यही रहा, केस खारिज हुआ Btsc इंस्ट्रक्टर का, पहले हियरिंग में तीन गो SLPA खारिज हो गया। तो पहला हियरिंग जो मिलेगा एएनएम का क्या होगा अब कौन जानता है, ये कोई नहीं जानता है, ठीक है ना। क्योंकि यहाँ पर एक चीज़ है जो ऑर्डर लगाया गया है, क्योंकि वो ऑर्डर एक्सटेंड नहीं करता है इसके साथ, कुछ ही करेगा जो इसके रिगार्डिंग होगा, ठीक ना। यूट्यूबर है वो कॉन्टैक्ट बेसिस वालों की तरफ से वो क्लियर कर रहा है कि खारिज हो जाएगा, खारिज हो जाएगा। भाई कैसे खारिज हो जाएगा? मेरा सवाल है कि केस कैसे खारिज हो सकता है। तो जानते हैं यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, इसके अतिरिक्त भी एक नई रास्ता निकाले हैं हम लोग, ठीक है। और उस रास्ते के बदौलत एक नया ट्रिक के जरिए अब केस को ऊपरी पायदान तक हम लोग अलग से, चूँकि हम लोग इसमें अब कुछ नहीं है, ठीक ना, इस केस में अब हम लोग साइड हैं, लेकिन हाँ साइड से ही हम लोग बहुत कुछ करेंगे, क्योंकि अब शुरू से इन्वॉल्व हैं तो डॉक्यूमेंटली तो हम लोग हैं नहीं सुप्रीम कोर्ट में, हमें बाहर कर दिया गया है कुछ लोगों के द्वारा, इसलिए हम लोग साइड से ही जो भी चीज़ें हैं हम अपना करेंगे। हम लोग अपने तरीके से लड़ रहे हैं और लड़ेंगे। जिनको सुप्रीम कोर्ट में जो लोग लड़ रहे हैं लड़े, उससे हम लोग को कोई दिक्कत नहीं है। कोई भी आगे बढ़े क्वालिफाई के लिए मदद करे वो अच्छा ही है, लेकिन हम लोग अब अपने दिमाग से चलेंगे, ठीक है ना। हम किसी पर अब डिपेंड नहीं रहेंगे। हमें क्या करना है, कैसे करना है, क्योंकि अब हम अपने दिमाग से, चूँकि हम यहाँ हारने के लिए नहीं आए हैं, हम यहाँ जीतने के लिए आए हैं। अगर हम आवाज़ लगाए हैं तो हम पूरा कोशिश करेंगे जीतें, ठीक है ना। और मुझे पूरा विश्वास है कि हमारा सिक्स सेंस और मेरा कॉमन सेंस कभी फेल नहीं होता है। अभी तक जितने भी हम बचपन से लेकर अभी तक कोई भी एक्टिविटी किए हैं, उसमें हम कभी बहुत ही रेयर केस में ही हमको असफलता मिला है, हम बहुत ज़्यादातर सफल ही हुए हैं। इस बार देखिए क्या होता है, उम्मीद है कि हम जो इस बार प्रक्रियाएं अपनाने वाले हैं, ये मेरा मास्टर मास्टर स्ट्रोक है और ये मास्टर स्ट्रोक हंड्रेड परसेंट सफल होने का चांस रखेगा। प्लीज़ तो आप लोग इस वीडियो को शेयर कीजिए, जो भी चीज़ें हैं आप समझ गए होंगे कि मैं आप लोगों से क्यों इतनी रात को ये वीडियो रिकॉर्ड कर कर सुबह आप इस वीडियो को आपको दिखा रहे हैं। बहुत ऐसी चीज़ें हैं दोस्तों, ठीक है ना। एक चौबीस जून को मीटिंग हुआ था तो हमारे प्रेम रंजन भैया ने एक बात बोला था कि एडवोकेट के बीच का जो मौकील होता है, मौकील जो इंटैक्ट करता है अपने सबूत के ज़रिए, प्रूफ के ज़रिए, एविडेंस के ज़रिए, वो सबसे बड़ा चीज़ होता है, ठीक है ना। हम पर बहुत दबाव बनाया गया बहुत लोगों के द्वारा, ठीक है। अब बहुत ऐसी चीज़ें, बहुत ऐसी घटनाएं भी घटी, अब उसको छोड़कर चूँकि अब आए हैं मैदान में तो पीछे तो हटेंगे नहीं, चाहे हमें डॉक्यूमेंटली कोई बाहर कर दिया हो, अब उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। हम अपना अब यहाँ पर कॉमन सेंस यूज कर कर अपने हमारे जो प्रेम भैया मोनू जी मेरे साथ, जो लोग भी मेरा साथ दे रहे हैं, उनके साथ हम कदम से कदम बढ़ाकर और एक हम नए सिरे से आगाज कर रहे हैं। इसमें हम किसी का फ़ोन भी पिकअप नहीं कर पाएंगे, बस कुछ दिनों की बात है, बस ये मेरा काम सफल हो जाए फिर धमाकेदार यूट्यूब पर एंट्री करेंगे। देखिए गर्दा उड़ाते हैं, कैसे तहलका मचाते हैं और क्वालिफाई के चेहरे पर नाम मुस्कान ला दिए तो फिर बोलिएगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, ठीक। टेक केयर, बाय बाय, अपना ख्याल रखें और पढ़ते रहें और देखते रहें stand bpsc. मायूस नहीं होना है, हतोत्साहित नहीं होना है, ठीक है ना। अभी हम लोग गेम में हैं, सुप्रीम कोर्ट में कुछ भी हो, आप लोग को अंदाज़ा लग गया होगा कि सुप्रीम कोर्ट में क्या होने वाला है, लेकिन छोड़िए क्या होगा क्या नहीं, वहाँ से भी छोड़िए, उससे पहले ही एक नई कहानी का आगाज करने वाले हैं। Okay, take care, bye bye, good night.